पारत माता की आप सभी का दन्वाद हमारे से दुबारा से जुड़ने के लिए और जो चीज़िया भी चल रही है आप लोगों को सभी को पता है तो सब्सक्राइब करेंते हैं यहां बताद हैं हमारे पास हाप डेख सकते हैं सारे हिंदूस्तान का आज जो रैसलिंग का यहां बैठा है जो रैसलिंग की करीम हो यहां बैठी है वह अपने फ्यूचर के लिए लड़ रहे हैं यहां पर आगे और जो बोल रहे थे कि कोई सामने आ जाए तो मैं फासी पर लटक जाओंगा जो आद देक्स जी ने हमारे ने एक बयान दिया था पहले तो एक दो लड़किया थी अब हमारे साथ पांच से छे लड़किया है विद पुरूफ है तो ऐसी चीज ने कि हम जूट बोल रहे हैं या कोई ऐसा ही अगर अगर सुनवाई नहीं होगी तो हम पुलिस का सारा भी लेंगे केस करके हम आगे बढ़ेंगे हमारा मकसद यही है हमारी कुस्ति को दुबारा से जीवित करवाना है अगर जल्द से जल्द कारवाई नहीं हुई इस मामले में क्यूंकि आप सब को बताया कि हम खिलाडियों के लिए एक एक दिन सो साल के बराबर होता है आज दूसरा दिन भी खतम होने को जा रहा है लेकिन अनफोर्चुनेटली बोले हैं या हमारा दुर्बागय मान लीजिए हम खिलाडियों का दुर्बागय मान लीजिए कि अभी तक हमें एक संतूस जवाब नहीं मिला है तो हम उसका वेट कर रहे हैं और आप सब लोग भी यहां पे उसी का वेट कर रहे हैं कि फाइनल डिसिजन कब आएगा क्योंकि जो हमने इल्जाम लगाए हैं वो इल्जाम हमने लगाए इसलिए हैं क्योंकि वो सत्य थे और आज कल हम जैसे बोल रहे थे कि मारे पास एक दो लड़किया है जिनके साथ उन्होंने किया है क्योंकि आज और आज हमारे पास 5-6 लड़के आ गई हैं विद पूरूफ है हमारे पास में उनके साथ में जो जो हुआ है हमें मजबूर ना किया जाए सब के सामने आने के लिए हम सब आतम सम्मान को अपने बचाने के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं हम लड़को कातम सम्मान सब से ज़यदा जरूरी है हिंदुस्तान की बेटिया है हम हम जंदा के सामने आगे ये बताना नहीं चाहते कि आपकी बैटियों के साथ में क्या क्या हुआ है मेरे साथ क्या हुआ है एक्स वाए जड जड किसी का नाम आगे नहीं लेके आना चाहते आपके स्वालों का भी मैं जवाब देखती हूं फहली मेरी बाद सुनीजीए आपके बैठ़क का भी बताएंगे आपको कमरे का भी बताएंगे हमें अगर मजबूर किया गया तो कुस्ति का दुर्भाग्य होगा जिस दिन देश की बेटिया सामने आएंगी और अपना नाम लेके पूरी मीडिया के सामने बताएंगी कि हमारे साथ में हुआ था विद पूरूफ हम आएंगे लेकिन हम वहीं फिर से हम देश के प्रधानमंत्री जी से उमीद कर रहे हैं कि हमें इतना मजबूर ना किया जाए इस देश की हिंदूस्तान की बेटियों को इन खिलाडियों को इतना मजबूर ना किया जाए कि हमें ये काला दिन देखना पड़े खिलाडियों के लिए यह कुस्ती की लड़कियां नहीं हैं सिरफ हुंस्तान की बेटियां है और हुंस्तान में बेटियों को मातालक्स्मी माधूर्गा के नाम से पुकारा जाता है हम पूजा करते हैं उसी वनसाज का हम एक हिस्सा है जो हम आप सब के बीच में बैटी हैं, आप सब लोग हमारा साथ देने के लिए आए हो, इतनी दूर से आप लोग आए हो, खुश्ती के हक के लिए आज हम लड़ाई लड़ रहे हैं, दूसरी बात रही, अगर आज शाम तक हम अभी तो टाइम बाकी है, रात ओड़े में हैंगे, अगर हमें और जदा उक्साया जया तो हम उनको जेल में भी डलवाएंगे, हम चाते हैं कि उनका इस्तिफा लीजिये और उन पर कारवाई की जाए, इस्तिफा नी फैडिसन को बंग किया जाए, इस्तिफा लेके तो आपने लोगों कोई बिठाएंगे, हम इस्तिफा नी फैडिसन को बंग करना चाते हैं, हम आपने यही मांग है, गौर्मेंट से, रही दूसरी बात, हम लीगल तरीके से भी हम जाना नहीं चाते थे, क्योंकि हमें एक विश्वास था, कि देश के परधान मंत्री जी, गर्या मंत्री जी, हमें उस लाइन में नहीं लेके देना चाहेंगे, हम उनके सामने जाके वो प्रूफ बिद लड़कियां हम लेके जाते, और कोई लड़की भी सामने नहीं आते, किसी की लाइट को भी डेंजर नहीं होता, किसी की फैमिली को भी कोई नुक्षान पहुचाने की कलकुहानी नहीं होती, हम ये खतरना लिकला, आज वैसे हम बता रहे हैं कि आज की हम वेट करें हैं, रात होने तक वेट करते हैं कि कोई संतुषपून जवाब आए, इतना अगर देश का हिंदूस्तान के जो उलम्पिक मैडलिस्ट हैं, वर्ल्ड मैडलिस्ट हैं, अगर वो बोल रहे हैं कुछ हुआ है, तो उ हिंदूस्तान की हर जंता को चैलेंज करते हूं को मेरे सामने दो मिन्ट बिठा दीजिए, और वाँखों में आखे डाल के बोल दीजिए कि हमने कुछ गलत नहीं किया है, अगर हमें मजबूर किया गया तो हम कल F.I.R. भी दरज करवाएंगे, हम केस भी लड़ेंगे, लेक लेकिन उसमें हिंदूस्तान की हजारों लड़कियों का हजारों लड़कों का रैसलिंग का कैरियर खतम होने की कगार के हो जाएगा, हम उस दोर पे जाना नहीं चाते हैं, हम उस जगह पे जाना नहीं चाते हैं, जो क्योंकि हमें अगर यही सी दोर पे जाना था तो हम अध पिछे पड़े हैं महाराष्टर की लड़कियों के आज मेरे पास केरला से भी फोन आये हैं लड़कियां खुश है कि मैंने आवाज उठाई है वो मुझे बदाई दे रही हैं कि दिदी पिछे मत अटना हम आप सब के साथ खड़े हैं इसी होचले के साथ अब लगे रहना कि लड़के का मैडल आता है तो उनके लिए एक उलम्पिक के मैडल के सम्मान एक जित होती है अगर वो लड़किया भी अगर सोचन का शिकार होई ता आप देख लिजे कि ये लोग कहां तक फैले हुए हैं करको अगर कुछ भी अगर हमारी सुनवाई नहीं होती है जल्दी हम कल F.I.R. भी लॉंच करवाएंगे एक नहीं कम से कम 5-6 लड़किया जो भी हैं वो सब F.I.R. करवाएंगी और हम लीगली कोर्ट के थरू जाएंगे लेकिन वो दिन जब आएगा इतियास के काले पन्नों में दर्ज होगा मैं ये एक दावे के साथ बोल सकती हूँ और हि हम जैसे लड़कियों के साथ ऐसे होगा तो हिंदुस्तान में मैं सोतरी हूँ कि हिंदुस्तान में कोई भी नॉर्मल महिला किसी भी जगह पे सुरुक्सित नहीं है मैं ये एक विश्वास के साथ कल को बोल पाऊंगी कि इस देश में एक बेटी पैदा नहीं होने चाहिए बहुत-बहुत दुनियवाद आप सब्सक्झा राउना मीवियश्वास का एक गाती करें में मीटिंग में आश्वास नहीं है है सट कोई थोस हमें नहीं बताया गया कि हैं कोई ठोस कदम लेंगे या कोई एक्षिण लेंगे बस आश्वाशन दिया गया है लेकिन उस आश्वाशन से हम खुश नहीं है हम जैसा कि हम पूरी रैसलिंग फेडरेशन का और जितने भी स्टेट्स हैं वहाँ भी सबकी भूज़िकात पिदिता रही है उनके साथ खुद रोगारी है तो आप समझ सकते हैं ह। फैने फैले हुए है तो हम चाहते हैं करद फैडरेशन भंग हो, और एक बार फिर से मैं पने प्यम सर को मेडलिस्ट बैते हैं पूरी की क्रीम या बैठी अपनी ट्रेनिंग छोड के बैठी अपने घर परिवार को छोड के बैठी आप बाई रह यह करेंगे आप हमारे साथ जस्टीस करेंगे हम हम इसी बस आसवाशन यह है कि हाँ हम करेंगे करेंगे लेकिन कोई तो संतुस जंख नहीं है कोई satisfaction वाला आंसर नहीं है उनकी तरफ से आप सब के सामने ही हम गए थे बात करने के लिए हम सरकार के नुमाइंदों का नाम नहीं लेना चाहते किस ने क्या किया है क्या नहीं किया है क्यूंकि हमारी लड़ाई एक बंदे से है ना सरकार से है ना सरकार के अधिकारियों से है मुलाकात सरकार के लोग थे हमारे स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री के कुछ लोग थे जिन से हमारी बात हुई है हमें बोला गया था कि आप आईए हमारे सामने बात रखिए और हम उसका सोलिशन निकालेंगे उसका समाधान निकालेंगे लेकिन समाधान एक साल चलेगा दो साल चलेगा चार साल चलेगा हमारी जिन्दगी खतम होने के बाद तक चलेगा हमें यह नहीं पता है हमें आशवासन इतना दीजिए कि कल हो जाएगा परसो हो जाएगा नर्सो हो जाएगा हम डटे रहेंगे हम म सब्सक्राइब हुँ पिर दो उड़की के अंदर होता है वहां पर कैमरे नहीं लगा जाते हैं उसके सामने बीटियां डे 것은 हैं मैं नहीं चाहते हैं चाहिज हम उनका खुलाशाओ है लेकिन हमें मजबूर किया तो हमें वह सब करना पड़ेगा जो हिंदूस्तान की लडग्यों के इंदुस्तान के मेलाओं के लिए सबसे बुरा दिन होगा सर हमारी टाइम लाइन तो एक एक गंटे की है हम एक एक गंटे का हम वेट कर रहे हैं क्योंकि हम रैसलर हैं सब हम एक्टिव रैसलर हैं कोई हम रैसलिंग छोड़ के इधर नहीं आए हैं कि हम बहुत पुराने खिलाडी है कुछ भी हम नोजवान बैठे हैं सब हमारा सब कुछ दाओ पर लगया है यापर हमारा फैमली हमारा परिवार हमारा गाहों हमारा सब हमको पलकों पर बिठा रहा आजब हम सम्मान के साथ देख रहा हमने चारते कि उनके नज़े दुके, उनको पता चले कि उनकी बेहनों के साथ में ये हुआ है हम बेटकर रहे हैं, कब बाथ्चित होगी? अगर उनसे भी बाथ्चित होती है तो हम आप सब को बताइंगे क्या बाथ्चित हुई है क्या उनका निसकर्स रहा है उनके जवाब से हम संतूस रह नहीं रहे हैं अगर कोई संतूस जुनक जवाब रहा या उनके खिलाफ में कोई कारवाई हुई तो हम ज़रूर आप सब के साथ साजा करेंगे सर जैसे हम बता रहे हैं कि उनके लोग हर जगह बैठे हैं हमें किसी पर भी विश्वास नहीं है किसको हम बताएंगे कौन हमारी बात को लिख करेगा क्योंकि जब हम नॉर्मल अगर ट्रेनिंग से रिलेटिड बाते करते हैं हमें कोच चाहिए फीजियो चाहिए एक्स वाई जड़ किसी के साथ में भी वो बाते भी फेडेशन तक पहुंची जाती है किसी ना किसी वे में अगर उस पाइम पर भी हमें दमकी मिलती है अच्छा तुम्हारा इतना हिम्मत हो गया बोलने का अभी देखते हैं तुमको हम क्या ही कर लोगे तुम हमारे खिलाफ में हम यहीं रहेगा अगर इतनी ठोस वाज में अगर कोई बंदा एक सामने एक अकेली लड़की खड़ी है उसके साथ में कोई नहीं है फैमिली का फैमिली वाले भी बिचारे बाहर बिठा दिया रते हैं कि हमें अकेले में बात करना इन से वो लड़की क्या बोलेगी और क्या उनको कहेगी जितना ये डिले होगा अध्याफ जी के लिए उतना ही खत्रा बढ़ता जाएगा कल हम बता रहे थे कि एक या दो लड़किया है आज हमारे साथ पाफ से च्छे लड़किया है विद्प्रूफ खड़ी है कल को क्या पता दस लड़किया आएंगी कल को बीस आएंगी असवी आ 때는 tv K many pil मांग करें हैं होनी चाहिए हम भी चाहते हैं पपड्दो करें कम से कम पड़े काम से कंप्ड़ो छोड़ के हूँ अपना हम नहीं ठेया पना पद्रुसक्ते कॉंड प्र डृफ सिर्दयर कोये नीचेंट हिंदुस्तान का यहीं रेस्लिंग प्रेडेशन है जो आपके सामने बठा है वो कोर होते हैं डिसाइड करने वाले वो कब रिजाइन करेंगे हमारे साथ गलत हुआ है उनके साथ गलत हुआ है वो डिसाइड करेंगे क्या कब क्या होगा हम डिसाइड करेंगे कब वो डिजाइन देंगे और आज अगर ठोसकारवाई नहीं हुई तो कल हम और भी ठोसकारवाई की पूरी आज क्या भी दे दो हम तो वेट कर रहे हैं कब आएंगे और वो तो फेडरेशन तो दो कदम दूर थी जब वो मीडिया के सामने प्रेस कॉन्फरेंस करें थे वो सामने आके बोलते कि भाई क्या बात हो गई जब वो इतने प्राउडली उस बंद कमरे में आखे दिखा जो खिलारी हैं जो लोंपिक लेडल पर खेले घर मेडियों जो उंको बनाया जाए उनको पता रिष्लिंग का अगर वो अगर हमें माना करेंगे तो भी हमें यह रहा किका मेंसे सीनियर हैं इनको पता है रिस्लिंग का ज्यादा योगेश्वर्दत जी तो खुद रैसलिंग फैर्डिशन के गोद में जा बैठे है जी आप देख लीजिए जितने भी खिलारी है आप सुनों कौन खिलारी सपोर्ट करे हैं आप देखो ओलंपिक में दो मेडल आए ते टोक्टे में कहां बैठे हैं जी वाज रियो में आए का मैं थे हो आज एक सिर्फ यह समर्दत जी हैं जो बड़े खिलारी है बचिता हुद के उन्हों चुछ ने घुर्गे पाल रखे तो आएंगे ना सामने हाँ तो हो गुर्गे पाल रखे मैं बोल ही हुए हुद कर दिया है नहीं है तो उनके खिलाब हमारे पास पुरूफ ह काकरान जी ने खुद बोल रहा है निता जी के खिलाल हमारे पास पूरूप है हम सामने लाएंगे टाइम आने पर नेस्ट रिचाव के कोचे के खिलाफ में फेडरेशन के प्रेजिदेंट के खिलाफ में सब सबूत है हमारे पास बाइर रिकोर्ड है हम ऐसे बेतु कियाने बाते हैं हमें बाते नहीं करें हम सब लेके चल रहे हैं किसने बोला जी हमारे पास कोई हाँ किसने बाते हैं पास किसने पास कोई कोई हमारे चोटे-चोटे-चोटे बैठें में कुछती लड रहे हैं को उनके केरियर कह क्वाल हो यह महनत कह सब बैठें आप लोगों की बीचमे उनका महनत काeln है है आपके साथ दरना प्रडशन प्रडशन कर। तो यह हमारी कुष्टी के लिए दुरु बागगा है अमारी लड़ाई wedisghar के साथ है ना कि लूर्मेंट के साथ करहें हैं काइने का हम रही पेल करें जाने curmaipal कर एक दू कर हैं माननिय यह सुप्रीम कोड से हम अपील करें कि हमारी सुनवाई हो यह दूद का दूद पाने का पाने जल्द हो लेकिन उनको पहले इस्तीफा तो दिलवाया जाए रेस्लिंग प्रेजिजेंट के अंडर में या उनके गुर्गों के अंडर में भी कुल रहेगा जी जब तक जान है तब तक जहान है देखिए आप लोगों को पता है पुलिस के लिए अगर जरूरत पड़ी तो कल ही करेंगे और कल मीडिया के आपके लोग थे मीडिया के जिनके साथ बत्तिमी जी करी गई है उनको थपड मारा है कमरे से बगाया हुनको तो आप देख लिजी हो कितना ड्रे हुए हैं क्योंकि वह सचाई से बाग रहे हैं जीप बच्चों से जबर्दस्ति वीडियो बनाओ और फिर बच्चे डिलिट कर रहे हैं जब उन बच्चों को पता लग रहा कि वह गल्थ है बच्चों को पता जलता है पर फो जबर्दस्ति बलवा रहे हैं उसके बाद वह देख रहे हैं बच्चे की कमज़र पढ़ता जा रहा है यह पक्स तो इसलिए वो डिलेट कर रहे हुनको तो वह जबर्दस्ति सब कुछ चल रहा है ऐसा कुछ नहीं और वह रूट बोलके भ अगर हमने तो इस सब जंटर मंतर पर आगे वीडियो बने जिसे हम पर आ रहे हैं तब उनको माने हैं कि हाँ इस बंदे में दम है इसमें कुछ गलत नहीं किया मैं वही तो आपको बता रही हुँ नाज कले मारे पास अगर एक से दो लो आज हमारे पास 5-6 लड़की आई हैं जिनके जितना समय बढ़ता जाएगा और देख जी के लिए खत्रहुत में बढ़ता जाएगा और वे बोले तुना फंदा उनको खाना पर जाएगा बोल दिया तर्टी से उनके मुझा निकल जुवां गई फिसल अब जुवां फिसल की ह हम पर लवान पड़ा जुद्धी होते हैं खिला अड़ी होते हैं जुद्धी जुद्ध पयार हैं अगर वह नहीं बुलेंगा अपने अंगर से बोल देंगे हमने गलत किया है